चलिए आज हम बात करने वाले हैं अनडिफाइंड के बारे में, है ना। समझेंगे कि अनडिफाइंड होता क्या है, इसका क्या कॉन्सेप्ट है अनडिफाइंड का, ठीक है। अगर देखा जाए तो ये भी ज़ीरो से ही रिलेटेड है। तो यहाँ से अगर हम देखते हैं कि कोई भी नंबर ले लिया जाए और उसमें हम डिवाइड करते हैं किससे, ज़ीरो से, तो क्या निकल कर आता है। अब लोगों को अलग अलग कहना है कि नहीं ये अनडिफाइन होता है, इसी के लिए एक और वर्ड यूज करते हैं not define होता है, या फिर इन्फिनाइट बोला जाता है। अब इन सही में कौन सा बात सही है वो समझना है। पहली बात तो है कि अनडिफाइन और not define एक ही बात है, और ये इन्फिनाइट क्या है, क्या ये तीनों एक ही बात है, इसको समझते हैं। फाइव बाई ज़ीरो, ठीक है, या फिर टू बाई ज़ीरो या वन बाई ज़ीरो। अब कहना है कि ये अनडिफाइन होता है या इन्फिनाइट होता है, अनडिफाइन है या इन्फिनाइट है, अनडिफाइन है या फिर इन्फिनाइट है। ताकि इसको हम समझते हैं। इसको कई तरीके से हम इसको एक्सप्लेन करने की कोशिश करते हैं कि ये अनडिफाइन है या फिर क्या है, इन्फिनाइट है। डिवीज़न का क्या कॉन्सेप्ट है वो समझ लेते हैं। अगर ये समझ गए तो आपका क्लियर हो जाएगा कि अनडिफाइंड होता क्या है। बड़ा आसान सा भाषा में समझाएंगे, क्लियर हो जाएगा। सिक्सटीन बाई टू कितना वैल्यू आया, एट आया है। अब इसका मतलब क्या है वो समझ लेते हैं। सिक्सटीन लाना है, क्या लाना है, सिक्सटीन लाना है तो दो बार जोड़ना है। कोई ऐसा नंबर दो, दो बार जोड़ा जाए, क्या करना है, दो बार जोड़ करके सिक्सटीन लाना है, ठीक है, सोलह लाना है, तो आंसर क्या होगा, एट। क्लियर दिख रहा है कि सिक्सटीन में टू से डिवाइड दिया गया तो एट आया। इसका मतलब है कि एट को, है ना, एट को टू टाइम्स ऐड करना है, तब क्या आ जाएगा, सिक्सटीन आ जाएगा। इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं सिक्सटीन बाई टू, तो एट प्लस एट, है ना, टू टाइम्स। इसी तरीके से एक एग्जाम्पल और लेते हैं, ट्वेंटी बाई फोर, रिजल्ट क्या आएगा, फाइव, मतलब ट्वेंटी लाना है आपको, है ना, तो फोर बार जोड़ करके, चार बार जोड़ करके आपको लाना है, ट्वेंटी लाना है। तो क्लियर दिख रहा है कि वो आंसर क्या होगा, फाइव होगा। मतलब इसको हम लिख सकते हैं five plus five plus five plus five, किसको, ट्वेंटी बाई फोर को, ठीक है, फोर टाइम्स। इसी तरीके से अगर और समझना चाहते हैं कि लास्ट एग्जांपल इस तरह से, अगर मान लीजिए फाइव बाई टू है तो टू पॉइंट फाइव आएगा। इसका मतलब हुआ कि आपको टू टाइम्स ऐड करना है टू पॉइंट फाइव को, तब जाकर फाइव आएगा।
है ना, टू पॉइंट फाइव ऐड करना है कितना, दो बार, तो आ जाएगा फाइव। अब आइए इसी के कॉन्सेप्ट को लेकर समझते हैं। जैसे सिक्सटीन बाई ज़ीरो, क्या मतलब? मतलब है कि आपको सिक्सटीन चाहिए, ठीक है, ज़ीरो बार जोड़ करके, है ना, ज़ीरो बार जोड़ करके क्या चाहिए आपको, सिक्सटीन चाहिए। तो बताओ कौन सा नंबर है? मतलब है कि आपको ऐड करना है, कौन सा नंबर ऐड करे वो ज़ीरो, ज़ीरो टाइम्स, जो क्या आ जाए, सिक्सटीन आ जाए। क्या कोई ऐसा नंबर पॉसिबल है? कहीं पॉसिबल नहीं है। वन बाई ज़ीरो मतलब आपको वन लाना है ज़ीरो बार जोड़ करके। अब ज़ीरो बार का क्या मतलब होता है, ज़ीरो टाइम्स मतलब क्या होता है, जोड़ करके क्या लाना है, वन लाना है। क्या पॉसिबल है ऐसा? कभी पॉसिबल नहीं है। तो आप समझ सकते हैं कि इस तरह के टर्म अनडिफाइन है। क्या है? डिफाइन है। आप सोच सकते हैं कि सिक्सटीन लाना है तो ज़ीरो बार जोड़ करके कैसे लाएंगे, कोई कौन सा नंबर होता है, कभी नहीं होता ऐसा। इस तरह से वन बाई ज़ीरो। तो समझ जाइए कि अगर डिनोमिनेटर में ज़ीरो है और ऊपर में किसी तरह का नंबर हो, वो पहलू क्या होगा, अनडिफाइन होगा। इसको हम और एक लास्ट एग्जांपल समझ सकते हैं जो क्लियर हो जाएगा आपका। वन बाई ज़ीरो मान लीजिए कि क्या आता है पता नहीं, मान लेते हैं एक्स। अब देखते हैं कि एक्स कौन होगा, कोई नंबर होगा, क्या आएगा वो समझते हैं। अगर इसको हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर दें तो one is equal to zero into x. तो आप जरा समझिए इस बात को कि एक्स अब क्या रखा जाए कि आपको वन मिल जाए। समझिए, क्या कोई ऐसा नंबर है? कोई नंबर ऐसा ढूंढिए कि हम x की जगह पर रखें और जीरो के साथ मल्टीप्लाई हो जाए तो वन हो जाए। सिंपल सोचने वाली बात है कि x की जगह पर कौन सा ऐसा नंबर रखें कि उसके साथ जीरो मल्टीप्लाई करने पर बना जाए, तो कोई भी ऐसा नंबर नहीं है, क्योंकि हम पढ़ चुके हैं, इससे पहले वाली वीडियो में बता चुके हैं कि ज़ीरो के साथ कोई भी नंबर मल्टीप्लाई होगा तो ज़ीरो हो जाता है, और कैसे ये मल्टीप्लाई ज़ीरो हो जाता है बता चुके हैं, एक्सप्लेन कर चुके हैं। तो ज़ीरो के साथ कोई भी नंबर रखेंगे तो कभी भी वन नहीं देगा। इसका मतलब कन्फर्म है कि ये जो वन बाई ज़ीरो जो एक्स बोल रहे हैं एक्चुअल में ये अनडिफाइन है, इसको हम डिफाइन ही नहीं कर सकते, ये डिफाइन ही नहीं हो सकता है। तो आप कन्फर्म समझ लिए कि वन बाई ज़ीरो क्या होता है, अनडिफाइन होता है। One by zero undefined, two by zero, minus five by zero, eight by zero, root three by zero, zero point five by zero, सब क्या है, अनडिफाइन अगर डिनोमिनेटर में ज़ीरो दिखाई दे, ठीक है। तो ये कन्फर्म बात है कि वन बाई ज़ीरो क्या होगा, अनडिफाइन होगा। आप इसको अनडिफाइन बोलिए या फिर क्या बोलिए, not define बोलिए, ठीक है।